आज गांधी शांथी प्रतिष्थान, केंद्र और समस्या निवारण समिती के संवागार में COVID-19 वेक्सिनेशन शिविरका अयोजन जिला स्वास्थि समिती भागलपूर के सौजन्य से किया गया शिविर का उद्घाटन नीलिमा गुपता कुलपती तिलका मानजी भागलपूर विश्वविद्याले के द्वारा किया गया, साथ ही इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथी डॉक्टर फारुक हली कुलपती जेपी नारायन विश्वविद्याले छप्रा के थे इस अफसर पर समस्या निवारन समिती और गांधी शांती प्रतिष्थान के पदाधिकारी सदस्यगन और स्वास्थि समिती के सदस्यगन उपस्थित थे उधगाटन करता डॉक्टर नीलिमा गुप्ता ने कहा कि यहां पर देश हित और मानव हित में सामाजिक सरोकार से जुड़े लोगों द्वारा राश्ट्रिय महामारी को समाप करने में और विकास को गती तेज करने में सफलता मिलेगी देश और दुनिया में इसकी लहर जारी है जो सामाजिक जागरूपता से ही संभव है हम इसका खुद सिपाही बने खुद टीका ले और दूसरों को भी टीका के लिए प्रेरित करें वही दूसरी और डॉक्टर फारूक अली ने भी कहा कि प्लेग, हैजा और पोलियो जैसी बीमारी को हराने के बाद हम इसे भी बहुत जल्द हराएंगे लेकिन यह भागीदारी सबों को एक साथ लेनी होगी इसलिए वेक्सिनेशन का जो कार्यक्रम चल रहा है इसमें सभी ले और दूसरों को भी जागरूप करें कार्यक्रम की सफलता और शिविर की व्यवस्था में समस्या निवारन समिती कार्यकारिनी अध्यक्ष मुहम्मद तकी एहमद जावेद और महा सचिव रवी प्रकाश बुधिया का सराहनिय सहयोग रहा आज की शिविर में 18 वर्ष से उपर के लोगों और 45 वर्ष से उपर के लोगों का टीका करण किया गया इस अफसर पर गांधी शांती प्रतिश्थान के उपाध्यक्ष मुहम्मद अनुल होदा सचिव वासुदेव भाई कार्याले सचिव संजे कुमार डॉक्टर डियन चौधरी प्रकाश चंद्र मुझे लगता है कि यह जो गासिमेशन का एकी कारे चल रहा है तो पुरे भारत सर्वार का एक्मिशन है और भागलपूर इसमें इजना सक्रिय योग्दान देरा है यह देखकर मुझे बहुत पसंदा हो रहा है और मैं इस मुवम्में पुरे साथ हुए और किसी ने आज़ किसी ने आमसे अज़ भागलपूर को और भी स्टेटी यह दो हुए तो मुझे प्रसंत्रा होगी क्योंकि आज वाक्सिन ही एक एक स्टेशन कारा है जिससे कि हम इस अह्में इसमें के लोगों को पिस्टेटी यह लोगों में तो आप लोगों को यह संदेश देना चाहूंगी कि वाक्सीन बिल्कुल से आप लोग इससे बिल्कुल बहरीफ नहीं हो आप लोग निकलके आए वाक्सीन करवाएं और उनका भी करवाएं इससे कि हम लोग एक लिए समीटी पोसेट का तार्थिक प्रुबाहा जाता है कि हम करोना ठीका को लेकर भी भरम ठैला हुआ है इससे पर क्या अपील होगी आपकी देखिए तो भरम ना संधी का नतीजा है लोगों को समझना चाहिए कि जो भाइरस है बिल्कुल नया भाइरस है और इसको यह मुष्किर से 17 महने हो रहा है यह भी रहने वाला है और यह रहने मैं बताना चाहरा हूँ कि जब तक 70-80% लोगों को वैक्सीन नहीं लगेगा तब तक सामुईद रोग मुरोदक चंता जिसको हर्ड इमुनुटी कहते हैं हर्ड इमुनुटी तब तक नहीं हो गया जब तक 70-80% लोगों को ठीका नहीं लगे इसने एक मात्र इसके आपको उपाय है जिन आरिफ्टन करें हैं मैं चटाना चाहरा हूँ ते दुटें अमरिका जैसे कई देशों ने रूस यहां तक पि उन लोगों ने लगवाग 70% पर 37% कर लिया है कमाम नागरिकों का हैं तो बच़ों पर व्यों केंडृट कर रहा हैं हम तो बड़ों का नहीं कर पा रहा हैं हुआ है जिस फाल गषाल है सब्सक्राइब करना चाहूंगा कि अभी अभी जो सामाजिक संजुत रोप से मैं और तिलकामानी भागरिक्स प्याले के खुलपती ने किया यह हमारे लिए सोबाग की बात है कि दोदो खुलपती एक आयजन में सामिल थे संजुक समय भाकलपूर आय हुआ था यहां पर है आप लूँड़ें से तने के जाहने का का नबीकर जेहां कि पनेखती वहीचीन जंप ही ज़रूर ले पहला अद्प का जरूर लें पहला है कुछ तो छमता बढ़ेती पढ़ेगी गुसरा लेंगे और डुसरा लेंगे और पmental समता बढ़ें मैंने खुद लिया है वक्षिन, इसलिए ये कहना किसे नफिन सकता होती है, तो वो फलमा की खुद से बना हुआ है, इससे बना हुआ है, तो इससे है, ये तमाम चीजें बरामक हैं, और इन तमाम चीजों से बचने की जड़ोत है, समाज में उस समय भी लोग थे इस तरह के, आज भी हैं, आगे भी रहेंगे, जो ना खुद करेंगे, ना रोड़ों को करने देंगे, इसलिए बनाई उसी में है, इस तरह से हमारा पूरा अंदेश का आ रहा है इस रमानी में, उसी रमाने ही हम बहें, तभी हम लहर गर लहर, चाहिए तिसरी आए की, चाहिए आए की हम सग लहरों से तकला करके हमारी रूटा पार रहेजी, स्वेह तेलन लहरों से थकला करके रूटा रिखवय है आज आए, लहर, उसी रूचार !